च्छत मईया की गार्था गाउं सुन और भगतो ज्यान लगाई स्वापर युग की एक कथाए सिरी केष्न द्वार का में आए उनकी पटरानी रुक मडी थी रती विजन को देख लजाए सो रहो संगार बती सो अभरन करके बेठी महल में जाए पान में पुंडल नाक मनतनी अंगुली अंगुली अंगुटी रही दिखाए पाओ पे जनिया माथ टिकुलिया हाथ में चगना रही खनकाई त्वाली अंख में काला का जल काली अंख में काला का जली आखी किसो भार रहा पढ़ाई सणे मुट माथे पे बिराजे जमक से जिसके दूर लजाए मन मोहकता चेडा है साथ जो देखे देखत रह जाए किष्ने की आस लगाए बड़ी तब तब साम्ब गया है आए जाम पती का बेटा लगता तू सेरी पटरानी जो कहो है महल की और कया रुक मड़िके देखे के रूप कया मुरचा आए सजधज के सिंगार किया है सजधज के सिंगार किया है साम्ब देखे के गया लुभाई लगा बिचार बबन मैं करने कास मेरी पत्नी बन जाए कितना भाग साली में होता मूरच को गया पाप समाज जो है इसकी माता लगती उसी के बारे में सोचा हाई क्यों ना मिली मुझे पत्नी ऐसी मूरच मन ही मन पच्चता है मेरे पिता जी सिरी किष्ण को क्यों मिल गई समझ नहीं आए सांबी मन में सोच रहा है सांबी मन में सोच रहा है नजर पड़ी रुकमड की जाज अपलक रहा देख माता को लच्चमी का जो रूप कहाई उसके भाव को समझ गई अंदर या मी जो कहला एक रोध तो कर बोली माता पाप गया तेरे मन में समाई तेरी भाव ना समझ गई हूँ रूप देख के गया लुभाई में हूँ तुम्हारी माता लगती हूँ सोच रहा लूब्या ही रचाई अरे दुष्ट तू महामूरक है अरे दुष्ट तू महामूरक है मूरक नहाद से बाहर जाए पैदा हुआ है तू जिस तन से उसी से सोचे व्याही रचाई वासन में तू लिब दे पापी तेरे पिता को दूंदी पताया ने दो मेरे पीता मजी को कैसे ए सब सोचाहाई आते ही में सारी बातें पाती यहों को दूंदी पताया नीची अभागे पापी तुझको देती हूँ मैं डंड दिलाए बातें सुनके सौंब डर गया बातें सुनके सौंब डर गया तभी सिरिकेश्ट में गये है आए रुखमाडी सारी बात बताई अपने पती को दिया बताई बातों को जैसे ही सने है सुरी केश्ट जी क्रोध में आज जहरा गाला पड़ गया उनका सारा बदन गया धर राए क्रोध में होके इस्त्राप दिये आरे पापी तुझे कुष्ट हो जाए जैसे ही सीरी हर द्राप दिये है भाई के मारे गया धबिराए उसके बदन में कुष्ट हो गया उसके बदन में कुष्ट हो गया श्राप निया सरद याद खिलाश फीप मवाद लगाए चूने चेहरा उसका काला दिखाए मन मसोस मत्रा पहुचाए कहु घाट पर बेठा जा लगाए प्रभु का भजन वो करने अधिक दिना है दिया पिता एक दिन वहां पे बिचरण करते नभ मंडल से नारत आई नाराय नाराय अण कहिते हात में बीडा रहे पजाए ब्रम्हाजी का बेटा लगते जिनका वातिन रत्य हुआ सांब ने बिड़ना में किया है देख दुर्दस आ गए घबिराय सारा समचार है पूछे एसा कैसे हो गया है सांब ने तब सारी बाते नारत जी से दिया बताय नारत जी को दया आ गई सांब को फिर बे रह समझार माता के प्रति पुत्र की एसी सोच न सोभा देती हाई क्यों तू किया है एसी गलती क्यों तू किया है एसी गलती सांब को नारत रहे बता गलती पर पच्चताया सांब है हात जोड बोला सिर नाय है प्रभु जी मैंने की है गलती जल्दी खोजिये कोई उपाय गलती का पच्चताबा मुझे को पता रहा हूँ एक उपाय ध्यान से सांब बात को सुनिये जो पहता हूँ पर ये जाए सायद तुमें सस्त हो जाओ अभी बचा है एक उपाय छटी मैया का प्रति करो तुम छटी मैया का प्रति करो तुम सांब को है नारत समझाए सूर्ज देव का पूजा करना तुमको भी दि देता हूँ बता ध्यान से सारी बात सुनो तुम कार्दिक माहरा है या इसमें सूर्ज की पूजा होता छटी मैया को भी पूजा जाए छटी मैया संद सूर्ज की पूजा सांब करो तुम धान लगाए सूर्ज और मैया के प्रभाव से सायद पुष्ट ठीक हो जाए बड़ा महत्वे छट के ब्रत का बड़ा महत्वे छट के ब्रत का सांब को रहे नरत समझाए छटी मैया है बड़ी दयालू भगतों पर दय करती आए छटी मैया के संद सूर्ज भी भगतों पर होते हैं सहाई जिन पर दोनों खुस हो जाते उसका देते कश्ट मिटाए बिधी मिधान इस ब्रत को करो तुम सायद रोग दूर हो जाए इसके बाद मैं एक दूसरा तुमको फिर हूँ बताता हूपाई जाता हूँ मैं बेध बुलाने जाता हूँ मैं बेध बुलाने ब्रामण को लेता हूँ बुलाई साक दीप पर जो रहते हैं सकल दिपी है जो कहलाई रोगों पाई लाजे करते मलहम फट्टी दूंग कराई कुछ समय तक करोप दिख्चा उनको भी लाता हूँ बुलाई साक दीप तब गए है नारद सकल दिपी को लाए बुलाई साम्ब की दुर दसा देखिके मलहम फट्टी दिए करवाई दबादु आदोन सुरू दबादु आदोन सुरू हुआ है पिधी मिधान से पूजन कराई आ गया है कार्ट की सश्ची साम्बे ने आसन दिया लगा छट के ब्रत को सुरू किया है छटी मईया का ध्यान लगा तनमन धन से ब्रत किया वो सुरू को अरद किया है जा जैसे ही कच दिन बिता है उसको लाभ हुआ है दिखा दिन पर दिन स्वस्त होने लगा है छटी मईया तब हुई साय धूम धाम से छटी मईया की रूम धाम से छटी मईया की पापी पूजा किया है जान साथ साथ ही सूर्ज देव को मन ही मन में भजता जाय सुन्दर और स्वस्त हो गया वो मान दिया है रोग मिटा सिरी किष्न को पता चला तो मतरा के गवगाट पे आय साक दीप के सकल्द पीजो वहीं प्रब्रामड गए भिटा जिन हुने इलाज किया है उनको स्राप दिये है जाए ब्रामडो तुम स्राप हुदेता हे ब्रामडों तुम स्राप हुदेता पूजा पाठ सब नश्च हुजा परजित कर दिये सब की पूजा सिरी केशन गए क्रोध में आय मेरे स्राप को विफल किये हो इसका भल पाओगे हाँ साम्बेन की अब्रामड की बिदाई सकल्द पीन जिभवन को जाँ जैसे ही कुछ दूर बढ़े हैं स्राप ने असर दियाद खिलाए सब का स्वास्त लगा है बिगड़ने केशन का पेर पकड़ लिये जाए सिरी केशन को दया गई सिरी केशन को दया गई मजदूरों को लिया पुलवान सारी कारी गर को हे भेजे यत्रे तत्रे उन्हें दिया बसाए रहने के लिए घर बनवाए दयाल भगवन दया दिखा जो रोगी का इलाज करेगा ओ न कभी पूजा करवाए पूजा पाठ के योगी न होगा बात को सुन लो ध्यान लगा जो नहीं करें किसी की चिकिस्सा वही प्राम्भाड पूजा करवाए स्राप्र को बापश किष्ण ले लिये त्राप्र को बापश किष्ण ले लिये ब्राम्भाड लोग पर दया दिखा जमू दीप पर ले जा करके प्राम्भणों को है दिये बसाए साम्विश्वास्त हो गया है देखो पिता को देखे किरह बसकाई चरण पकड़ के माफी मांगा माफी मांगत भी सर्माई सीरी केश्ण ने माफी कर दिया पुनह द्वार का पूरील जाए भवन में गया रुकमडी मांके चरणों पे दियसीस जुकाई माता जी मुझे माफी कीजिए माता जी मुझे माफ कीजिए रोने लगाऊ था भी गिया मनता मैं मामाप की गलती पच्चे को सीने से लिया लगाए साम्ब के जैसे सब को मैया रोग से देती मुझे करा जो भी छट का ब्रत है करता उसको कभी न रोग सताए साम्ब खुस हुआ सभी को पाकर छटी माईया ने दिया मिलाए माप कीजिए सब उसकी गलती होते हुआ पारवारे को पाल छट की महिमा अपरम छट की महिमा अपरम पारे भगतो सुन लो ध्यान लगाए सत्योग में भी एक थे राजा जिनका नाम सरयाति कहाए एक हजार थी जिनकी पतनी उनको पुत्र नहीं हो पाए बंसिक नाम पर एक थी कन्या तूसरी उनको हो नहीं पाए दिन दूना और रात चोगिना कन्या से आनी हो खत जाए सभी प्रेन उससे करते थे चंदक जैसे चहरा दिखाय कमलक जैसे आँख ते उसके रती भी जिसको देख लजाय धीरे धीरे उई सयानी चंचल पेता समानती हाय प्राणों से प्रिय पेता को लगती आती सुन्दर है रही दिखा धर्दिक उसके जैसन सुन्दर कोई न दूजा रूप दिखा रूप योवन की तुलन नहीं है जिसकी सुन्दरता कही न जाए उसकी सुन्दरता के चलते ही नाम सुकन्या गया रखा एक समय सर्याती राजा एक समय सर्याती राजा जलबल सवाई लिये है सजाई मंत्री से नाको बुलवाई योधाओं को भी लिये बुलाए संग परोहित को भी लेकर राज गये जंगल में आए सिकार खेलिन जाने के ले हैं खना भोर जंगल दिखिलाए सिकार खेलित दस दिन भीते मोज मस्ती में दिने पिताए रात में बेपत्नियों को लेकर करते कीडा जंगल में जा जंगल में लग मंगल करने जंगल में लग मंगल करने खुसी कि उनकी सीमाना सक्या पोले जंग सुकन्या फूल तोड़ने जंगल जा जहां पर चैमन बुनी रहते थे वहीं पर पहुच गई है या लगा के बेठे मुनी समाधी धोका सुकन्या गई है काद मक देह में लगे जून के मिती के बीच में आँख दिखा जमक रहे जुगनू के भाती देख सुकन्या रही मुसका चंचल ताबस आँखे फोड़ी जुगनू समझ सुईदिया घसार मुनी की दोनों हाँ के पूते गई खूनी की धारा बहती जाए हाथों में लिए पूली की डारी गई सुकन्या घर में समाज ऐसे ही मुनी की आँखे फोड़ी असमय गईब पत्ती आय राजा प्रजा बिमार हो गई हाँ हाँ कार मचा है हाँ बंद हुई सब की लग संका पेट का दरद भी भड़ता जा तीन दिना तीन रात है भी थे पीन दिना तीन रात है भी थे राजा परोहित लिए बुलवान सारे लोग बिमार पड़े है क्या कारण है दो बतला देपे द्रश्टी से देखे परोहित राजा जी तो रह समझा भार्गों बंस में ये किरिशी है चाय बन है जिनका नाम कहाई शुरू कर दिये गोरित पिस्या दीमक्त मां से रहे है काई हटी कढ़ाचा से से रह गया उस मेह मिट्टी का ये लगटा उनकी आँख सखन्या पोड़ी उनकी आँख सखन्या पोड़ी खून की धारा बेहती जाए नहीं जान पाई है लड़की दी अज्यानी सुईधसा उसकी भी कोई गलती नहीं है नहीं समझ पाई हो हाँ अनजाने में कर बेटी है है निदान का एको पाई मुनी जी को पिलशन कीजिए यता सीखर जंगल में जा जंगल में है उनका असिरम परमनों हर कुटी दिकाय कष्ट से प्रोध में जय बढ़ मुनी है कष्ट से प्रोध में जय मन मुनी है खून की धारा बहती जान रुकने का है नाम न लेती नेतर हीन गए खोध में आए इसलिए बीमार पड़े सभी दिया परोहितने बतला देर न कीजिए राजा जी नहीं तो बड़ा अनर्थ हो जाए किसी तरह से उन्हें मनाए अभिया प्यास्रम को जा जैसे जैसे घून बहेगा पैसे कश्ट भी वड़ता जाए राजाने कसलिया सवारी राजाने कसलिया सवारी अक सुन्दर घोडा दिखिला आस्रम को जल दिये राजा लिये सुकन्या को बैठाए मुनी के आस्रम को जा पहुचे फून देखके उठी चिहाए फून का ठका जमा पड़ा है चार तरप ही लाले दिखाए दोनों आख मुनी के फूटे दर के मारे गई खर राए कैसे पास मुनी के जाएं राजा को कुछ समझ न आए हिम्मत जुटा के राजा पहुचे हिम्मत जुटा के राजा पहुचे चाई बन मुनी के पास में आए पकड लिये है पेर मुनी का चरणों में दिय सीस जुखाए चाई बन मुनी से राजा बोले मेरी चुक चमा हो जाए कन्या ने अपराध किया है आँख तोड़ दी आप किया है आँखों को जुगनू समझा था उसमें सुई दिया है दसा है समझ न पाई आप को मुनी बर उस चन चलता गई समाए अन जाने में चूक हो गई अप राध चमा हो जाए अपनी कन्या तुकन्या थो हाथ अभी देता हूँ थमान इस दिने आप किसे बटरेगी कश्ट याप का सहा न जाए चाई बन दिसी सब खुस हो गए राजा से बोले मुस्तका ध्यान लगा के सुन सरयाती देता हूँ मैं कश्ट मिटा है मुनी ने कश्ट को दूर किया है खुस हुए सुकन्या को पाई सुकन्या को पासे बुला कर मुनी के माते में दिये ठमान जान कर दिये सुकन्या का मुनी खुस हुए कन्या पाई क्रोध सांत हुआ है मुनी वरिका रापिली ये बापस लोटाई सारे पिमारे सथ हो गए है राजा सेना सहत पठाई अपने देश में पहुचे राजा सारयाती ने जिमहल समाई लगी सुकन्या जेवा करने मुनी वरिका ध्याने लगाई कार्टे के मासे के सश्टी तथी को कार्टे के मासे के सश्टी तथी को लाने भूलन कन्या जाए एक तलाबिक पास गई है नाग कन्या को देखा जाए कसव जी के यग मंडब में देख डूस को गई समाण नाग कन्या की सूर्ज की पूजा तेखने लगी सुकन्या जाए नाग कन्या से लगी पूछने क्या करती हो दो बतलाई किस कारण से आई यहां पे सारी बात दो मुझे सुना छट ब्रत का पूजन करती हो रही नाग कन्या समझाए करती है जो सूर्ज की पूजा उनके मनोरत फूण हो जाए नाग कन्या ने सुकन्या को दिया है सारी विधिवता सुकन्या की महापर्व को पूनी के बंदर ने स्रे खुलिया राज चपाए के और हिस में सुना और संतो ध्यान लगाए पट्रा सेर में हेक सेट था मही पाल है नाम कहा धर्म कर्म डेवतों कभी रोधी धर्म कर्म डेवतों कभी रोधी पूचा पाठे ना उसको भार छट के घाट को किया है गंदा मले मूत्र त्यागा है जाए छटी मैया ने आखें पोड़ी कष्ट में जीवन रहो पिता एक दिन कष्ट सूप गया है चान तैन गंगा में जाए नारद जी रस्ते में मिल गए पारी बात दिया समझा रोकर सेट लगा बत लाने नारद कब उसको समझाए आत्मे हत्या महापाप है आत्मे हत्या महापाप है छट को लोता मुद्रती उठाए कार्ति के माहे में पूझा करना सारे कश्ट दूर हो जाए सेट न छट के ब्रत को किया है माने कश्ट को दिया मिटा अभी कहानी और है बाकी सुनोर भगतो ध्याने लगा इस ब्रत को जो पुर्स भी करते कई कहानी सामने आ जुआ खेल रहे थे इडिश्टिर सब कुछ दाव पे दिये लगा हार एक जंगल में जा निकले संखट काल गया दियराय भी सड कश्ट से गुजर रहे थे कि ये परोहित जीवत लाए माता छटी का करो तुम ब्रत सौरे कट दूर हो जाए द्रोपति के संग ब्रत किये हैं सूर्ज देव ताठोस हो जाए ताम बेका एक बरतन दे दिये जो भोजन चह प्रत हो जाए सूर्ज देव बरतन दिये हैं कोई संपत्ती गई है आए और भी इस मेरा जेवां की आओर भी इस मेरा जेवां की सुन और भग तो ज्यान लगाए जेव के चट की महिमाबादी जिसका वड़न न किया न जाए मुगल काल का एक था राज आओरंग जेव नाम कहाए मंदिर तोड़े जगह जगह का देव नगर को पहुचा जाए वह पै देखाए सूरी का मंदिर अति सुन्दर जो रहा दिखाए सोने का जिसमे कलस जमकता देखके राजा गय चक्राए चलाए जब मंदिर तुड़वाने जला है जब मंदिर तुड़वाने देविक लोग उसे समझाए इसे तोड़ना महापाप है सुनके राजा रहम सकाए अभी तोड़ देता हूँ इसको लोगों ने रोका है जाए एक सर्थ है सभी सुन लो कभी दियावा है सर्थ बता रात भर का समय हुदेता बात को सुन लो ध्यान लगा तेरे सूर्द देविक अति अभी मैं लेता हूँ अजमाई अगर हो इन में जराभी सकती अगर हो इन में जराभी सकती पुरभ कदार पजिम हो जाए नहीं तो तोड़ूंगा मंदिर को सूर्ज देव को लोग मनाए मंदिर की रक्षा कीजिये प्रभुजी सारे लोग रहे गोहरा नहीं तो तोड़ेगा यह पापी अपनी सकती दीजे दिखाए सूर्ज देव ने दिखा दी सकती पुरभ कदार पजिम हो आए सोकर राजा उठा सवेरे देखिक मंदिर कया चिहाँ सकती देखिके सूर्ज देव क्या सकती देखिके सूर्ज देव का चरणों में गिर पड़ा है जान बिन तोड़े ही मंदिर लवता त्वारे आज भी देखा जाए सकती उरंगा बादिक दच्छन नामें जिसका देवी कहाए पड़ता है बिहार राज में लोग जहां छट करने जाए जो भी यहां पूजन करता है उसके मनोरत पून हो जाए क्यासे करते पूजन छट का देती हूँ मैं भी भी बताए कार्थिक सुक्ल पक्ष जोंतिती है कार्थिक सुक्ल पक्ष जोंतिती थी मैं सुबह सवेरे ही जग जाए नितिक्रिया कर सूर्ज को जल दे पुन है प्रणाम करे सिरनाय सेश्ट जनाव को उसी स जुगाए भोजन साथ विप सुद्ध बनाय पून रूप से हो सा कहारी प्रती उसी भोजन को पा रोटी रातरी में खाते हैं आतनले भूमी पे लगा पलंग चार पाई पे न सोबे सुबह पंच मी जाए गया जिसको छोटा छट के जिसको छोटा छट के दे सुबह का मेरे ही जग जाए करे सिनान सूर्ज को जल दे सारे दिन भूखे रह जाए कभी किसी से जूट न बोले रज सबला से नहीं चुआ छटी माईया का सुमरन करके सूर्ज देव का ध्यान लगा फिर दूसरे दिन बढ़ की छट को सुबह सबेर ही जग जाए आमक दातुन से मोह धोए नहा के सूर्ज को जल दे चड़ाए नदी के नारे साम तुजा घर नदी के नारे साम को जाकर घर पूजान करके आए फल फूल से अर्धिद सूर्ज को पच्चे में दो परक्रमा लगा पुनह लोट के धर को आबे खर आंगन ले सभी सजाए चोंका पूर मंडप को बनावे ये कि कलक दिय धटनी मगा फल पकवान सभी को लेके अपना दौरा खुब सजाए खुसी खुसी ले घाट को जाते पूर्ज देवी चटी मैया मना चटी मैया के गीत को बावे जटी मैया पे घीत को गावे लोग उसको बेठाते है उस तौरा में सब फल को सजाए चरे पुनहले गवरा घाट पे जाए सूरे उदाई की करेप तिच्छा तूधे और फल फूले जुटाए नारी अलभी दवरा में लेकर सूर्ज देव को अर्ध चड़ाए परिक्रमा कर सूर्ज देविका सभी बड़ों को सीस जुखाए ब्रहमण देव को भोजन करादे अर्ध धर्म की प्राप्ति होगी निर्धर्म भी धन्वान उजाद इस दिन घाट की होती सपाई गंगा घाट को लोग सजाँ सागर टट भी सजधद जाता तौल तलैया स्वर्ग दिखाई जगमग जगमग जोती जलती सूर्ज देव को सभी मना चारो तर पोचट की पूचा मैया की जैकार सुना देद कुराण स संजय ओहित कथा लिखे है ध्यान लगाए संजो बघेले ने गाकर गाथा संजो बघेले ने गाकर गाथा छटी मैया का दिया सुनाए संजो हां को सीसे जुका